How do you understand and analyze the phenomena of rising religiosity in the global world या इन अ global world? तो अब यहाँ पे क्या बात हो रही है कि आपकी ये दो शब्द है, देखो, अंडरस्टैंड और एनालाइज, ठीक है। तो क्या आप समझते कैसे हैं और विश्लेषित कैसे करते हैं? तो आपने ये दो बातें बता दी है। तो देखो, आप दो टुकड़ों में तोड़ भी सकते हो क्वेश्चन को कि क्या, कि आप समझ कैसे रहे हो और एनालाइज कैसे कर रहे हो। अदरवाइज एक सिंगल उसमें भी जा सकते हैं। और किसमें, फिनोमिना का एक है Rising Religiosity, ठीक है। तो यहाँ पर क्या हो रहा है, धार्मिकता जो बढ़ रही है, कहाँ पर, in a global world. In a global world में किस तरीके से वर्ल्ड को प्रेजेंट कर रहे हैं, वर्ल्ड कैसा है, मतलब ग्लोबल है। ग्लोबल का मतलब है ना, एक जो वर्ल्ड है जो कनेक्टेड है। ऐसा नहीं कह रहे in the world, in a global world, मतलब ये दुनिया को कैसे देख रहे हैं, दुनिया को ये कनेक्टेड देख रहे हैं और उसके अंदर ये Religiosity जो बढ़ रही है उसके ऊपर प्रश्न पूछ रहे हैं, है ना। तो यहाँ पर देखो, हमारा जो सिलेबस रहता है इसमें क्या-क्या चीजें रहेंगी, जैसे GS1 में यूनिट 3 सब यूनिट 1 में social इंस्टीट्यूशन है, फैमिली, मैरिज, किनशिप, तो Religion, ठीक है। तो Religion के ऊपर प्रश्न आया हुआ है, ठीक है। तो इसमें हम क्या-क्या बात कर सकते हैं, कैसे इस बात को समझें कि किन डायमेंशन से रिलीजियस एस्पेक्ट्स बढ़ रहे हैं या फिनोमिना ऑफ Rising Religiosity बढ़ रहा है, क्या इशू चल रहे हैं आजकल। अगर आप ऐसे देखो, है ना, इजराइल वर्सेस पैलेस्टाइन, ठीक है, या फिर हम इजराइल वर्सेस पैलेस्टाइन कहें, या फिर अब तो इजराइल वर्सेस ईरान हो गया है। तो एक तरफ कौन खड़े हैं, एक तरफ ज्यूज खड़े हैं, है ना, और दूसरी तरफ हम देख रहे हैं, है ना, एक मुस्लिम। तो क्या है एक बेसिस जो फाइट का क्या हो रहा है, Religion, कि हमारी रिलीजियस Identity अलग है, है ना। अगर हम इस चीज को देखें, इजराइल का जो फॉर्मेशन हुआ है, है ना, उसका बेसिस ही Religion है कि भी होलोकास्ट हुआ था लोगों का, उस वजह से, ठीक है ना, उनको अलग से बाद में कंट्री उन्होंने स्टैब्लिश करी है। और फिर कितनी लड़ाइयाँ हुई, इंतिफादा हुए, फर्स्ट इंतिफादा, सेकंड इंतिफादा, और अब जो लड़ाइयाँ हो रही है, क्या उससे Religiosity बढ़ रही है, है ना। धर्म, धर्म से ये जुड़ा चीजों, मतलब चीजों को जोड़ दिया जाता है। तो क्यों ये चीजें बढ़ रही है? तो कहीं ना कहीं पहला ना कि ये आप अंडरस्टैंड कैसे करते हो जो ये फिनोमिना है Rising Religiosity का। तो पहला क्वेश्चन तो ये होगा कि भाई ये बढ़ क्यों रही है, how do you understand this rising religiosity, कैसे बढ़ रही है। देखो ह-, हमारे यहाँ पर कहीं ना कहीं Globalization हो रही है, ठीक है, Globalization हो रही है, Modernity बढ़ रही है, है ना, इससे क्या हो रहा है, जैसे हम कहते हैं ना कि जैसे जैसे Globalization बढ़ रही है, वर्ल्ड कनेक्ट कर रहा है, तो एक अनसर्टेनिटी की फीलिंग भी साथ में आने लगती है। ठीक है, हम एक चीज कहते हैं कि जो Globalization और Modernity है, है ना, इसमें एलियनेशन भी आने लगती है। जैसे अर्बन एरिया में आप देखो, ठीक है ना, कि ना आप किसी Culture से जुड़े हो, ना आप अपने ट्रेडिशन से जुड़े हो, ना आप अपने धर्म से जुड़े हो, तो क्या होता है, एक फीलिंग ऐसे आने लगती है कि अ, आप कनेक्टेड नहीं हो। तो अब क्या हो रहा है, स्ट्रेस बढ़ रहा है। एक जनरल अगर हम बात करें ना कि ग्लोबली लोगों में स्ट्रेस बढ़ रहा है, वो एलिनिएटेड फील करते हैं। जब वो एलिनिएटेड फील करते हैं इस अनसर्टेन टाइम में, तो उस टाइम क्या है, religion is giving a sense of stability. धर्म से लोगों को स्टेबिलिटी फील होती है, ठीक है ना, एक Identity की फीलिंग आती है, एक कम्युनिटी की फीलिंग आती है, आप किसी पे बिलीव कर सकते हो, ठीक है, कुछ क्रियाकांड जो सब मिलके करें, कम्युनिटी के लोग साथ में आए, ठीक है, ये सारी चीजें क्या है, वही ना कि लोग क्यों जा रहे हैं इसकी तरफ, अगर इसको हम समझने की कोशिश करें तो कहीं ना कहीं एक जो स्ट्रेस लेवल बढ़ रहा है, है ना, मॉडर्नाइजेशन की वजह से जो कल्चरल Identity खत्म हो रही है, लोग उस चीज को फुलफिल करने के लिए भी धर्म की तरफ जा रहे हैं, Religiosity की तरफ जा रहे हैं। जैसे आजकल देखो ना, ये लोग स्ट्रेस में बहुत है और स्ट्रेस में होने की वजह से अब क्या कर रहे हैं, वो किसका सहारा ले रहे हैं, Religion का सहारा ले रहे हैं, ठीक है। और सब, और फिर एक ये एस्पेक्ट हम कह सकते हैं, ठीक है, पहला क्या, हम एक एलिनिएशन है ना, स्ट्रेस, और एक स्टेबिलिटी और कम्युनिटी। दूसरी बात अगर आप देखो, जैसे Globalization की ही हम बात करें, ठीक है, कि सोसाइटल चेंजेस हो रहे हैं, तो इसमें क्या होता है, Globalization को भी कुछ एक थ्रेट की तरह परसीव करते हैं। एक तो ये आइडिया हो गया ना, स्टेबिलिटी मतलब इंसान को शांति मिले स्ट्रेस से। देखो ना, रात भर लोग काम कर रहे हैं, हमारे यहाँ पर क्या हो रहा है, लोग फॉरेन में फॉरेन के साथ मिलके काम कर रहे हैं Globalization में, है ना, रात रात, क्योंकि उनके यहाँ दिन है, हमारे यहाँ रात है, तो हमारे यहाँ पर लोग क्या कर रहे हैं रात को, तो एलिमिनेशन तो आएगा ना, मेल्टिंग पॉट सिस्टम है, तो शांति के लिए, तो एक ये पॉजिटिव वाला एस्पेक्ट। दूसरी तरफ क्या है, Globalization की लोग थ्रेट की तरह भी देख रहे हैं। अब जैसे हम क्या बोलते हैं कि the world is becoming like the M world, कि मैकडोनल्ड चाहिए, मैकिनटोश लैपटॉप चाहिए, ठीक है ना, तो एम कि मल्टीनेशनल कंपनीज है वो कंट्रोल कर रही है। अब यहाँ पर इस Globalization को अपोज करने के लिए भी कुछ जगह पर से धर्म को, है ना, एक तरह से हम क्या कहें, एक रेडिकलिज्म बढ़ रहा है। ये स्पेसिफिकली हम ये नहीं होता कि प्रोटेक्शनिस्टिक आइडियोलॉजी, जब ये प्रोटेक्शनिज्म की आइडियोलॉजी आती है तो उसमें एक फासिज्म का जो आइडिया है, एक एक्सट्रीम नेशनलिज्म का आइडिया, इसको भी धर्म के साथ जोड़ा जा रहा है, ठीक है ना। अब जैसे मान लो इंडिया में कुछ जगह पर ऐसा कहा जाता है कि बीच बीच में ना एक राइट विंग आइडियोलॉजी डेवलप होने लगती है Religion में, ठीक है, और वो किस चीज के लिए हो रही है कि हमें अपने Culture को, अब इस चीज को देख रहे हो, जो हमारा Culture है, Culture फैसिज्म का जो आइडिया है इसमें Culture को Religion के साथ जोड़ दिया जाता है, ठीक है ना। अगर आप Culture को Religion के साथ जोड़ रहे हो तो फिर क्या होता है, जैसे इंडिया में हम कह रहे हैं कि राइट विंग Religiosity बढ़ रही है, है ना, कुछ जगह पर ऐसे टर्म ये हिंदुत्व की आइडियोलॉजी स्ट्रांग हो रही है, है ना, किसका, मॉडर्नाइजेशन और Globalization के अपोजिशन में। कोई भी एक रिलीजन, और ऐसा नहीं है कोई भी Religion है ना अपोजिशन में आ सकता है कि भाई ये लोग क्या कर रहे हैं, ये हमारा ट्रेडिशन खत्म कर रहे हैं, कि भाई सब लोग जीन पहन रहे हैं, कुर्ता पजामा नहीं पहन रहे हैं, ठीक है, वैलेंटाइन डे मना रहे हैं, ये सब क्या हो गया, these are reaction to modernisation, कि भाई या ग्लो, रादर Globalization हम कहेंगे, और मॉडर्नाइजेशन भी नहीं, शब्द बेटर क्या रहेगा, वेस्टर्नाइजेशन। ना, वेस्टर्नाइजेशन को लोग जो अपोजिशन कर रहे होते हैं उसमें भी फिर एक Religiosity का एक कंपोनेंट आ जाता है। इसी को ना, जैसे अगर आप वर्ल्ड लेवल पे भी देखो, जैसे मिडल ईस्ट है, अफ्रीकन कंट्रीज है, वहाँ पर भी क्या रहा है कि ये जैसे वेस्ट को वो, वो भी तो डेवलपिंग कंट्रीज है हमारी तरह, तो वो इंपीरियलिस्टिक वेस्ट जो है, है ना, उसको क्रिटिसाइज कर रहे हैं और कहीं ना कहीं एक रिलीजियस आइडियोलॉजी प्रोवाइड कर रहे हैं। और इसमें देखो ऑपोजिशन में ऐसे, जैसे हम आईसिस को देखते हैं, है ना, जो आईएसआईएस है, तो कहीं ना कहीं इसका बेसिस या ये भी तो स्ट्रेंथ डिराइव कर रहा है क्या, अपोजिशन टू दी वेस्ट। और वेस्ट क्या है, क्योंकि वेस्ट ने क्या किया है, वेस्ट की एक इंपीरियलिस्टिक आइडियोलॉजी रही है बहुत टाइम से, ठीक है। तो एक हम ये बेसिस कह सकते हैं जो Globalization, Modernity, वेस्टर्नाइजेशन का। फिर दूसरी बात क्या होती है, क्या पॉलिटिसाइजेशन भी एक बेसिस रह सकता है, है ना, जैसे हम कहते हैं Identity Politics, है ना। इसी को Identity Politics को ही लोग कल्चरल रिवाइवलिज्म के साथ भी जोड़ देते हैं, ठीक है ना, कि हम Culture को रिवाइव कर रहे हैं। मेन क्या है, देखो Religion में लोग ना एक ग्रुप की तरह रहते हैं, एक बहुत बड़ा ग्रुप है अगर हम ऐसे कहेंगे ना, तो अगर हम उसको पॉलिटिसाइज कर दें तो क्या वो एक वोट बैंक की तरह यूज हो सकता है, ठीक है। तो क्या होता है, specific political party Identity Politics या religious politics, religion based politics करते हैं, ठीक है, Religion बेस्ड Politics कैसे, वो वो इसको जो आपका एक रिलीजियस ग्रुप है, ठीक है ना, कोई भी रिलीजियस ग्रुप है उसको वोट बैंक की तरह देख रहे हैं। फिर क्या कर रहे हैं, अब उनको प्रमोट कर रहे हैं कि जी मंदिर बनाते हैं, ठीक है, कुछ और करते हैं, या आप समझ रहे हो, हर एक धर्म को कहीं ना कहीं एक कनेक्ट कर रहे हैं, बट कर किसके लिए रहा, वोट बैंक Politics. और अगर आप इस चीज को देखो, इंडिया में हुआ है, है ना, एक जैसे जोड़ा जाता है कि इवन जैसे बाबरी हुआ है और यहाँ पर है ना गोधरा में चीजें हुई है, इश्यूज हुए, तो क्या देखो आपस में फिर क्या हो रहा है, लोग लड़ जाते हैं और उससे रिलीजियस टेंशन्स बढ़ती है, ठीक है। और इससे फायदा क्या, और फिर लोगों की अपनी ग्रुपिंग होती है, फिर वो किसी एक पार्टी की तरफ टिल्ट कर जाएँगे और वो जीतेगी। जैसे अगर आप देखो ना यूरोप में, यूनाइटेड स्टेट्स में आजकल ना ये क्रिश्चियन Identity का कार्ड खेला जा रहा, क्या हम इस चीज को देख पा रहे हैं? वो क्या कर रहे हैं कि हम, हमारी कल्चरल डाइवर्सिटी है, हमारी कल्चरल Identity है, हम लोगों को ग्रो करना चाहिए कि हम Culture को रिवाइज कर रिवाइव कर रहे हैं। बट कहीं ना कहीं बेसिस क्या है, जैसे जो क्रिश्चियन Identity को यूरोप में, यूनाइटेड स्टेट्स में स्पेसिफिकली आप क्या देखोगे, जिस टाइम पर इलेक्शन आता है उस टाइम पर जो ये राइट विंग्ड, हम क्या शब्द यूज करते हैं, right winged populist movement, right winged populist, Christian identity के बेसिस पे अमेरिका में, यूरोप में, है ना, ये सब शुरू हो जाता है जब इलेक्शन आने लग जाते हैं। तो एक ये भी एक रीजन रहता है कि Rising Religiosity, लोगों का धर्म के प्रति ना उस टाइम पर वो बढ़ जाता है एक एट्रीब्यूट या उसके अट्रैक्शन, और धीरे धीरे फिर क्या होगा, वो कंटिन्यूड रहता है। फिर इवन आप अगर डेमोग्राफिक चेंज की बात करो, अब किसी स्पेसिफिक Religion की पॉपुलेशन मान लो कम हो जाए, जैसे हमारे यहाँ पर भी कोई रिलीजियस माइनॉरिटीज है, ठीक है ना, अब उनकी पॉपुलेशन अगर कम हो रही होती है तो फिर क्या होता है, जो ग्रुपिज्म है वो स्ट्रांग होने लगता है। जैसे ज्यूज को देख लो वर्ल्ड लेवल पे, ठीक है, क्या हो रहा है वहाँ पर, वो क्यों इतने स्ट्रांग अपने धर्म के लिए हो रहे हैं, ठीक है, क्योंकि डेमोग्राफिक कम है। अगर आप यहाँ पर देखो, इवन जैसे यूरोप है, है ना, जब ऐसा होता था कि बाहर से लोग आ रहे हैं, क्या हो रहा था कि जैसे मिडिल ईस्ट में इश्यूज हो रहे थे तो बहुत लोग वहाँ से निकल के आ रहे थे, ठीक है ना। तो क्या होने लगा कि अब वो क्या है, रेफ्यूजीज की तरह है। इंडिया में ही देख लो, अब क्या हो रहा है, रोहिंग्याज आ रहे हैं, <clears throat> ठीक है ना। देखो कोई इंसान है ना, जैसे हम ये कह सकते हैं परसिक्यूशन हो रहा है, जैसे रोहिंग्या का, ये काहे को आ रहे हैं, अपने घर पे क्यों नहीं रहते, परसिक्यूशन हो रहा है, परेशान हो रहे हैं ना वहाँ पर, ठीक है ना, उनको मारा जा रहा है, तो वो क्या कर रहे हैं, वो वहाँ से निकलने की कोशिश कर रहे हैं, वो वहाँ से माइग्रेट करने की कोशिश कर रहे हैं। वैसे मिडिल ईस्ट में देख लो, जिन कंट्रीज में इशू हो रहा था, अब वो ये ना, देखो पैलेस्टाइन में कोई रह रहा होगा, ठीक है, उनको क्या मतलब इतना कौन लड़ रहा है क्यों लड़ रहा है, उनका तो ऐसा भाई निकल लो, बच जाओ किसी तरह। नॉर्थ कोरिया में कोई परेशान हो रहा है, क्या है, निकल लो, ठीक है। अब वो सारे कहाँ जाएँगे, अब वो किसी ऐसी कंट्री में घुसने की कोशिश करेंगे जो थोड़ी स्टेबल हो, ठीक हो। बट अब उस कंट्री में जो लोग रह रहे हैं, अब इस चीज को समझो ना, जैसे मान लो मिडिल ईस्ट से लोग, वो क्या कर रहे हैं, वो तो अपनी जान बचा के उस कंट्री में घुसने की कोशिश कर रहे हैं ना। लेकिन जो वो कंट्री होती है, अब कहीं ना कहीं क्या हो जाता है, कभी कभी वो किसी एक स्पेसिफिक Religion के लोग निकल के आ जाते हैं। अब जैसे मान लो रोहिंग्या को हम मान लें, तो क्या है, मुस्लिम कम्युनिटी के लोग ज्यादा है, अब वो आ रहे हैं, ठीक है। देखो किसी बाहर से परसिक्यूशन हो रहा है किसी का, उसको अगर हम ला रहे हैं, इंडिया को उससे प्रॉब्लम नहीं है। इशू कहाँ पे आ जाता है कि भाई उनके साथ, मतलब उनके साथ साथ टेररिस्ट भी घुस सकते हैं, ठीक है, और वो क्या स्लीपर सेल की तरह काम कर सकते हैं। अब मान लो कोई एंटी इंडियन हो, है ना, और वो उनके साथ मिलके घुस जाए देश के अंदर, तो इस तरीके से क्या होता है कि लोगों की एप्रीहेंशन बढ़ जाती है, ठीक है। और फिर क्या है दूसरा कि कहीं ना कहीं देखो जब रिसोर्स डिस्ट्रीब्यूशन होने लगता है, तो आप देखो रिसोर्स तो उतना ही है, तो क्या होता है उस टाइम पर थोड़ा थोड़ा ना फिर वो एट्रिशन होने लगता है, और एट्रिशन का बेसिस क्या होता है, Culture. और जैसे ही Culture एक बेसिस बन जाए तो फिर क्या होगा, वो Religion के साथ जुड़ जाता है कि भाई हमारे धर्म में ऐसा, ये लोग ऐसा करते हैं, ये चीज गलत हो रही है, ठीक है ना। तो कहीं ना कहीं आपका डेमोग्राफिक चेंज ये दोनों तरीके से हो सकता है, एक माइग्रेशन से भी हो सकता है, दूसरा इसको जैसे पॉपुलेशन का एक डिक्रीज या इंक्रीज की तरह भी देख सकते हैं।
है ना, कि अगर मान लो किसी स्पेसिफिक कम्युनिटी की पॉपुलेशन डिक्रीज हो रही है, ठीक है, तो वो क्या कोशिश करेंगे। अब जैसे देखो आप क्या देखते हो, जैन समाज, ठीक है, और वैसे ही क्या हो जाएगा कि आपका जो जो भी कम है, पारसीज, है ना, ये सब क्या कर रहे हैं, अपने कहीं ना कहीं Religion के साथ जुड़ जाते हैं ना, और रिलीजियस Identity इनकी स्ट्रांग होने लगती है। उसी तरीके से क्या है, अगर किसी की पॉपुलेशन बढ़ रही है, है ना, तो उससे भी एक एंटी that Religion सेंटिमेंट बन सकता है, ठीक है ना। अब जैसे मान लो कुछ जगह पर ये, जैसे इंडिया में बहुत जगह पर तो ये बात हो रही होती है कि जैसे मुस्लिम की पॉपुलेशन बढ़ रही है तो लोग ये क्वेश्चन करने लग जाते हैं कि अरे भाई कि एक टाइम पे ये ज्यादा हो जाएँगे तो फिर क्या होगा, है ना, एक कम्युनिटी अगर ज्यादा हो जाएगी तो इनका, क्योंकि political प्रेजेंस ज्यादा हो सकती है, इस तरह की एप्रीहेंशन होने लग जाती है, ठीक है ना। तो यहाँ पर क्या हो रहा है, तो वो Religiosity और रिलीजियस रिलीजियस टेंशन बढ़ने लग जाती है, ठीक है, एक ये बेसिस रहेगा। फिर अगर हम देखें कि टेक्नोलॉजी की एडवांसमेंट हो रही है, ये तो बेसिस रहा ही है ना। अगर आप इस चीज को देखो कि जब टीवी आया और टीवी आने के बाद जब रामायण आई, रामायण के आने के बाद कितने भक्त बढ़ गए, ठीक है ना। जब टेक्नोलॉजी आई तो उससे क्या होता है, उससे आपका जो धर्म है वो कहीं ना कहीं लोग लोग उससे ज्यादा कनेक्ट कर पाते हैं ना, क्योंकि धर्म से, अब जैसे मान लो कि आपका फेसबुक आ गया, इंस्टाग्राम आ गया, है ना, इस सब पे अब धर्म के बारे में चीजें आने लगी। अब जैसे आप इनको देख लो कि सदगुरु जग्गी वासुदेव जी, आप सबको पता है उनका नाम, देखे हुए आपने उनके वीडियो, कहाँ से लगा पता, वीडियोस देखे ना, शॉर्ट्स देखे, कुछ बोल दिया। श्री श्री रविशंकर जी, ठीक है ना। फिर आप ये देख लो राधा स्वामी, तो क्या आपने इन सब के थोड़े थोड़े शॉर्ट्स देखे हैं? तो क्या हो गया, ऑटोमेटिकली आपका Religion के प्रति थोड़ी बहुत इंफॉर्मेशन आने लग जाती है, क्योंकि क्या हो रहा है, इस सोशल मीडिया से रिलीजियस मैसेजेस, है ना, लोगों तक पहुँच रहे हैं। अब लोग ये बता रहे हैं कि कैसे गीता को डेली लाइफ में यूज किया जाए, आ रहे हैं वीडियोस, ठीक है। तो क्या हो रही है ये सारी बातें, this is leading to rise in religiosity, है ना, कम्युनिटीज है अब। और <laughs> देखो ना, पॉजिटिव एस्पेक्ट में देखो कि लोगों को वैल्यू समझ आ रही है, ठीक है, अलग अलग धर्म है, आप उनको समझ पा रहे हो, उनके डिबेट्स देख सकते हो, जो भी उनके अलग अलग गुरु होते हैं, अब जैन गुरु है, ठीक है, अलग अलग Religion के लोग आ रहे हैं, है ना, मुस्लिम्स है, उसमें भी कई सूफीज है, ये सब लोग आके बोल रहे होते हैं, ठीक है। तो इससे क्या हो रहा है, लोगों के बीच में मैसेज तो आ रहा है, तो टेक्नोलॉजी के एडवांसमेंट से ये चीज होती है, बट क्या देखो उससे रिलीजन्स में आइडिया तो बढ़ेगा ना, लोगों का इंटरेस्ट बढ़ेगा। और दूसरी बात, क्या एक ना एक्सट्रीमिस्ट आइडियोलॉजी भी फैलाई जा सकती है, ठीक है ना। जैसे अभी कुछ जैसे टेररिस्ट ग्रुप्स हैं, वो क्या करेंगे, लोगों को एक रिलीजियस आइडियोलॉजी देते हैं। जैसे ना ये बहुत एग्जांपल्स आए हैं नेशनल लेवल पे, इंटरनेशनल लेवल पे। जैसे हम आईसिस की बात कर रहे हैं, इंटरनेशनली इन्होंने जो रिक्रूटमेंट करी है, ठीक है, ये आईसिस के इंटरव्यू कहाँ होते हैं, आईसिस की ट्रेनिंग कहाँ होती है, कहाँ से लोगों को पता लगता है? इंटरनेट, ठीक है ना। और देखो हो क्या रहा है, ये लोग किन को टारगेट कर रहे हैं। जैसे रिलीजियस फंडामेंटलिज्म की जब हम बात करते हैं, देखो एक हम क्या बात कर रहे हैं कि एक रिलीजियस Religion के प्रति लोगों का इंटरेस्ट बढ़ता है, और ये सारी चीजें कैसे जुड़ती है कि वही जैसे हमने बात करी थी कि स्ट्रेस लोगों को बढ़ रहा है। आप कोविड को देखो, कोविड एक बड़ा एग्जाम्पल है। कोविड के टाइम पर Religion के प्रति लोगों का इंटरेस्ट ज्यादा गया था, ठीक है, बहुत लोग Religion फॉलो करने लग गए थे। क्या हो रहा है, लाइफ एंड डेथ सिचुएशन है, और उस टाइम पर there is something that brings you peace. और दूसरा, कोविड के टाइम पर ही बहुत लोगों को रेडिकलाइजेशन भी हुई। अब ये चीज होती है ना कि आपका एक्सपीरियंस कैसा रहा, रेडिकलाइजेशन से भी क्या आपका Religiosity बढ़ रही है, रेडिकलाइजेशन कैसे हो रहा है, अगर हम इसको समझने की कोशिश करें, है ना। देखो जिनका ऑलरेडी कुछ बैकग्राउंड में इशू होता है, बैकग्राउंड में इशू का मतलब कि उन्होंने कुछ फील किया हुआ है। अब जैसे मान लो पार्टीशन हुआ, ठीक है, पार्टीशन के टाइम पर एक इंसान था, वो किसी भी Religion का हो, सिख हो, हिंदू हो, मुस्लिम हो, है ना, उनकी पूरी फैमिली मार दी गई, ठीक है, राइट्स हो रहे थे, कम्युनल राइट्स हो रहे थे, तो क्या हुआ, वो मार दिए गए। अब वो जो बच्चा है, आप जितना मर्जी एक्सप्लेन करो उसको, उस बच्चे के लिए, है ना, दूसरा उसको, वो उसके पेरेंट्स क्यों मरे, क्योंकि वो किसी Religion को बिलोंग करते थे, बी that any Religion. मैं ये कहने, कहना चाह रहा हूँ, मुस्लिम्स मरे हैं, हिंदूज मरे हैं, सिख्स मरे हैं, बहुत लोग। आज भी अगर आप उनकी फैमिलीज में जाओ, वो दूसरे Religion के लिए हेट्रेड रखते हैं, ठीक है। आप जम्मू कश्मीर में चले जाओ, अब वही बात है ना कि कुछ लोग ऐसे होंगे, अब उन क्या हुआ, उन्होंने परसिक्यूशन फील किया, ठीक है ना, तो अब क्या हो रहा है, अब इसे परसिक्यूशन कैसे किया, अब वही हो गया ना कि जैसे मान लो फौज घुस गई उनके घर में और वो बोल रही कि बताओ ये टेररिस्ट कहाँ है, फौज तो टेररिस्ट ढूंढ रही थी, बट वो इंटरोगेशन में मारपीट दिया, बच्चों ने वो चीज देख ली, उनको तो बुरा लग रहा है ना, समझो इस चीज को। और उनको क्या लग रहा है कि हमारे साथ ये डिस्क्रिमिनेशन क्यों हो रहा है, क्योंकि हम स्पेसिफिक Religion के हैं। अब they are the breeding ground for radicalisation. और फिर क्या होता है, उनको एक वीडियो दिखाई जाती है, है ना, कि भाई ये गलत हो रहा है, और वो Religion एक बेसिस दे दिया जाता है, ठीक है ना। तो टेक्नोलॉजी आईसिस का जो मतलब रिक्रूट कर रहे हैं, और नेशनल लेवल अफ्रीका से इन्होंने इतने बच्चे रिक्रूट किए, इंडिया में केरला से इतने बच्चे रिक्रूट किए, बेसिस क्या था? ऑनलाइन प्लेटफॉर्म, बच्चे देख रहे हैं कि क्या क्या गलत हो रहा है और आप कुछ कर सकते हो, ठीक है, और फिर Religion को गलत तरीके से तरोड़ मरोड़ के बच्चों को बता देना, ठीक है ना, ये चीज है। तो एक ये बेसिस रहेगा, ठीक है, कि हमारी टेक्नोलॉजी है वो राइज कर रही है और इस वजह से एक बेसिस बन रहा है। फिर हम क्या बात कर सकते हैं, जैसे इंस्टेबिलिटी, है ना, बोथ political इंस्टेबिलिटी हो चाहे economic स्टेबिलिटी हो, इंस्टेबिलिटी हो, अगर आप इस चीज को देखते हो, ठीक है ना, कुछ जगहों पर political इंस्टेबिलिटी हो रही है, है ना, Religion का क्या हो, अब जैसे मान लो किसी जगह, और इसका पीछे देखो यार ज्यूज वाला इशू जैसे हम देखते हैं, ठीक है ना, ज्यूज का मारने का बेसिस क्या था? Economic. जर्मनी में, है ना, उस टाइम पर वर्ल्ड वॉर वन हारा हुआ था जर्मनी, है ना, तो उनके ऊपर वॉर के इंडेमनिटी लगाई हुई थी, उनको बोला था कि आप फौज नहीं रख सकते, है ना, आप तो कहीं ना कहीं उनके जो राइनलैंड वगैरह अच्छे इलाके थे जहाँ से उनको डेवलपमेंट हो सकती थी, जहाँ से वो माइनिंग वगैरह कर सकते थे, तो वहाँ से वो पैसा नहीं कमा पा रहे थे। तो क्या हुआ कि अब उन्होंने क्या बोला, उन्होंने वो ये ना फिर किस पे ठीकरा फोड़ा कि जी ये जो ज्यूज है, है ना, जो भी बिजनेस है ये लोग कंट्रोल करते हैं, और ये जो ज्यूज है इन्होंने क्या किया हुआ है अपने ये, क्योंकि एंड हो गया, मैं आपस में ही शादी करेंगे, बाहर शादी नहीं करेंगे, नौकरी में भी रखने हैं लोग तो अपने ही बंदे, भाई भतीजावाद करेंगे। तो क्या हो रहा था, क्योंकि एक economic उस टाइम पर इंस्टेबिलिटी थी, ठीक है ना, वो बेसिस बनी कि वो Religion के साथ कनेक्ट कर गई। और फिर उससे हमने क्या देखा, होलोकास्ट, है ना, holocaust, H O L O U C A S T, holocaust. ये क्या है कि लोग मारे। आप सोचो ना, छोटे छोटे बच्चे हैं, वो दूसरों के बारे में, जैसे कि भाई ये ज्यू फैमिली है, इसको आप मार दो, तो उन्होंने उन्होंने लोगों ने ही तो बताया कि भाई ये है, यहाँ पर ये रह रहे हैं। अगर आप इस चीज को देखो ना, ये जो जहाँ पर भी इंस्टेबिलिटी है, चाहे political इंस्टेबिलिटी है, चाहे economic स्टेबिलिटी है, ये इससे क्या होता है, इससे लोगों का मार्जिनलाइजेशन हो रहा है, है ना, लोग गरीबी की तरफ जा रहे हैं। अगर आप सच में बेसिस देखो ना, वो ज्यूज से लड़ने का वो ये था कि इन्फ्लेशन बहुत बढ़ गया था, इकोनॉमी बहुत नीचे आ गई थी, लोग बहुत परेशान हो गए थे, ठीक है। बट उसको जोड़ किससे दिया? Religion से, लोगों को इकट्ठा करने के लिए। तो कहीं ना कहीं political और ये economic जो अनरेस्ट रहते हैं, इससे लोगों की मार्जिनलाइजेशन होती है। और फिर क्या होता है, एक्सट्रीमिस्ट ग्रुप्स, जो रिलीजियस एक्सट्रीमिस्ट ग्रुप्स है वो इसको एक्सप्लॉइट करते हैं। इंटरनेशनल लेवल पे आप आईसिस देख लो, नेशनल लेवल पे भी जो हमारी टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशंस रहेंगी, कहीं पर भी इंस्टेबिलिटी हो रही है उसका फायदा लेंगे, ठीक है। यहाँ हम Religion की बात करें नहीं तो कम्युनिटी बेसिस भी होता है। नॉर्थ ईस्ट में देखो इंस्टेबिलिटी है, ठीक है ना, आफ्सपा लगानी पड़ी, लोग गुस्सा है उससे, ठीक है, तो अपोज करते हैं। अभी चलो हम स्पेसिफिक Religion वाले एस्पेक्ट्स देख रहे हैं ना, बाकी हाँ धीरे धीरे हम ये भी बात कर सकते हैं कि जैसे रिलीजियस फ्रीडम भी बढ़ी है। जब रिलीजियस फ्रीडम बढ़ती है, है ना, तो क्या हो रहा है, तो भी धर्म बढ़ेगा, या आपको धर्म पे भी कंपटीशन है ना, आपस में एक वो कॉम्पिटिटिव एनवायरनमेंट जैसा बढ़ने लगता है। जैसे इंडिया में आप देखो, है ना, कि रिलीजियस एक्टिविज्म बढ़ा है, है ना, क्या हो रहा है, लोग क्वेश्चन भी करते हैं। जब ये रिलीजियस एक्टिविज्म की बात आती है, कुछ लोग धर्म को छोड़ के बिल्कुल, है ना, नास्तिक भी हो जाते हैं, और फिर उनको अपोज करने वाले आस्तिक भी हो जाते हैं, ठीक है। एक कॉम्पिटिटिव Religiosity है वो डेवलप हो रही है, और ये क्या कर रही है, कहीं ना कहीं ना एक रिसोर्स की मोबिलाइजेशन की अगर हम बात करें, इसमें भी ना स्पेसिफिकली जो सबसे अच्छा एग्जाम्पल हम देखते हैं ना, लैटिन अमेरिका का है, है ना, वहाँ पर एक पेंटिकोस्टलिज्म के हम कहते हैं, है ना, पेंटी P E N T E coast C O S T A L I S M, Pentecostalism specifically अगर ऐसे कहें ना, लैटिन अमेरिका वाला इलाका है। ये कौन है, ये ना यार धर्म में ही ना, जैसे है ये क्रिश्चियन ही, क्रिश्चियनिटी के अंदर ना ये लोग अब पेंटिकोस्टलिज्म, ठीक है, ये क्या बात करते हैं कि जो भगवान है, भगवान से डायरेक्ट कांटेक्ट बनाने वाली बात, जैसे होली स्पिरिट है, ठीक है ना। अब ये क्या कर रहे हैं, पेंटिकोस्टलिज्म है, ये ज्यादा एक इमोशन, जैसे हमारे भक्ति मूवमेंट नहीं था नहीं, इस तरीके से इनके भी धर्म में कि भाई चर्च का इतना वो रोल नहीं है, रादर आप भगवान से डायरेक्टली जुड़ो, रिलीजियस एक्सपीरियंसेस की बात करते हैं। तो क्रिश्चियनिटी के जो बाकी आ, हम कहें ना कि जैसे प्रोटेस्टेंट्स हैं, कैथोलिक्स हैं, तो यहाँ पर ये लोग क्या है और पेंटिकोस्टलिस्ट है, ये धर्म की ऐसी बातें करेगी, भगवान से डायरेक्टली जुड़ना। तो क्या हो रहा है, धर्म के बीच में आपका आ, एक कहेंगे कंपटीशन की बात कह लो या एक नए तरीके का Religion है, लोग इसको ज्यादा, लोग इसके प्रति ज्यादा अट्रैक्ट हो रहे हैं, ठीक है ना। तो ये एक पेंटिकोस्टलिज्म वाला हम बात कि रिलीजियस फ्रीडम और कॉम्पिटिटिवनेस की वजह से भी आपका Religiosity बढ़ती है, ठीक है। बाकी देखो तो ये सब क्या हम कह सकते हैं कि जैसे ना, अ, वही ना कि एनालाइज नहीं अंडरस्टैंड क्या करते हैं आप, how do you understand कि Religiosity बढ़ रही है, इन इस बेसिस पे Religiosity बढ़ रही है। बाकी कोई एनालिसिस का बेसिस अगर आपके पास कोई फैक्ट हो तो एनालिसिस में क्या है ना, एंड एनालाइज द फिनोमिना। तो अगर कोई भी हमारे पास फैक्ट हो इस तरीके का कि Religiosity बढ़ रही है, उसको आप मेंशन कर सकते हो, ठीक है, वो एनालिसिस में आ जाएगा, है ना। जैसे एक पीडब्ल्यू रिसर्च है, पीडब्ल्यू इसने 2021 में रिपोर्ट निकाली थी, ठीक है, इंडिया के अंदर। ये क्या कह रहे थे, मतलब, मतलब इसको ऐसे बोलते हैं PW research centre, PW research centre, इसने 2021 में ये रिपोर्ट निकाली थी। ये क्या कह रहे हैं कि हिंदुस्तान के अंदर जो लोग, इन्होंने Religion के ऊपर क्वांटिटेटिव डाटा इकट्ठा किया था रिलीजियस beliefs के ऊपर, तो इन्होंने ये पा-, पाया था कि जो 81% जो लोग हैं इंडिया के वो बिलीव करते हैं, अ, कर्मा की थ्योरी पे, कि जैसा आप अगर गलत करोगे, है ना, 81% लोग कर्मा की थ्योरी पे बिलीव करते हैं, कर्म, अगर अच्छे कर्म करोगे तो अच्छा होगा, और कटिंग अक्रॉस रिलीजियस लाइंस, ऐसा नहीं है कि किसी एक धर्म में ही, है ना, अलग-अलग Religion में भी सब लोग ये मान रहे हैं कि कर्म होता है, ठीक है। अब इसमें जैसे रिलीजियस और Religion का एक ऑब्जर्व, ऑब्जर्वेंस की इन्होंने बात देखी थी कि अराउंड 80% हिंदू, इनकी रिपोर्ट ऐसे कहती है कि अराउंड 80% हिंदू और अराउंड 74% मुस्लिम हिंदुस्तान में ये मानते हैं कि इनके लाइफ में धर्म बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है, Religion इज इंपॉर्टेंट। और ये सब लोग ये मान रहे हैं कि अगर गलत काम करेंगे तो गलत होगा, अच्छा काम करेंगे तो अच्छा होगा, जैसे कर्म की हम थ्योरी बोलते हैं ना। बाकी एक वर्ल्ड वैल्यू सर्वे है, ठीक है, वर्ल्ड वैल्यू सर्वे ये भी ये देखता है, ये नेशनल इंटरनेशनल लेवल पे है वर्ल्ड वैल्यू सर्वे, कि Religion के ट्रेंड्स कैसे हो रहे हैं, किधर को जा रहे हैं। तो इन्होंने क्या देखा था कि जैसे अफ्रीका, मिडिल ईस्ट है, यहाँ स्पेसिफिकली Religion बहुत ज्यादा इंक्रीज कर रहा है, ठीक है। इन्होंने क्या पाया कि जैसे सब सहारन अफ्रीका है, सब सहारन S A H A R A N Africa. Sub Saharan Africa में जो लोग हैं ओवर द पीरियड ये ये कहने लगे कि religion is very important, you know, very important, religion plays a very important role in their life. धर्म इन लोगों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। ठीक है, ओवर द पीरियड Religiosity आपकी सब सहारन अफ्रीकन रीजन्स में बढ़ी है। ठीक है, तो कुछ भी आपके पास ऐसे फैक्ट्स हो कि भाई धर्म के ऊपर तो आप कर सकते हो। ठीक है ना, तो क्या है बेसिकली डाटा इकट्ठा हो रहा है, कुछ लोग रिसर्च भी कर रहे हैं, जैसे वर्ल्ड में है ना बहुत सारी स्टडीज हो रही है कि आ, वही ना कि world is moving towards fundamentalism या राइट विंग एक्सट्रीमिज्म, अलग अलग हर कंट्री में राइट विंग एक्सट्रीमिज्म की तरफ जा रहे हैं। ठीक है ना, तो इसमें वही है कि social socio political factors इन चीज पे डिटरमाइन करते हैं। जिन कंट्रीज में की कंडीशंस थोड़ी खराब है, पैसा कम है, तो वहाँ पर क्या हो रहा है, रिलीजियस फंडामेंटलिज्म बढ़ रहा है, है ना, और रिलीजियस बेस्ड वायलेंस बढ़ रही है। ठीक है, अगर हम स्टडी की बात करें, इवन अगर हम इंडिया की ही बात करते हैं, इंडिया में क्या हो रहा है कि जैसे हिंदुत्व की, अब इसमें ना कुछ लोग इसको ऐसे कनेक्ट करते हैं कि जैसे वो हुआ था ना, जैसे बाबरी, है ना, फिर ये टेंपल फॉर्मेशन हुई है, है ना, राम जन्मभूमि के, है ना, तो राम जन्मभूमि जब केस मतलब सॉल्व हुआ, ठीक है, हमारे यहाँ पर पहले रथ यात्रा हुई थी एक, ठीक है, तो ये सब चीजें कैसे, जैसे इन पे जैसे स्टडी कर रहे हैं लोग, है ना, तो यहाँ पर भी कि ओवर द पीरियड क्या हो रहा है कि Religiosity कंट्री के अंदर बढ़ रही है। अगर आप इस चीज को देखो ना, स्पेसिफिकली राम जन्मभूमि केस के बाद और ये राम टेम्पल बनने के बाद भी जो नैरेटिव्स है इंडिया के अंदर कि वो एक Religion के प्रति लोगों की आस्था बढ़ी है, ठीक है ना, और वर्ल्ड लेवल पे भी हम इस चीज को देख रहे हैं। फिर अगर आप इस चीज को देखो ना कि जैसे वही कि एनालिसिस की रिलीजियस Religiosity के बेसिस क्या रहते हैं, तो अगर हम इस चीज को देखें ना कि अगर हिस्टोर एक हिस्टोरिकल बेसिस भी रहता है, हिस्टोरिकल बेसिस में हम किन चीजों की बात कर सकते हैं, जैसे इंडिया में पार्टीशन एक बेसिस है, ठीक है, 1857 तक ऐसा माना जाता है कि हिंदू मुस्लिम यूनिटी थी, है ना। इसके बाद जो डिवाइडेड रूल चला है, और ये चीज कही जाती है कि जब डिवाइड एंड रूल चल रहा है वो है ना, that has led to the partition of India. Hindustan और पाकिस्तान के डिवाइड होने का बेसिस क्या है? Religion, है ना, धर्म वाज द बेसिस जो पार्टीशन इंडिया का हुआ है। जब ये पार्टीशन हुई थी उस टाइम पर कम्युनल वायलेंस हुई थी, ठीक है ना। ये कह रहे हैं कि आप एनालिसिस करो Religiosity का, तो हाँ हिस्टोरिकली जो चीजें हुई है, ठीक है, इससे जो टेंशंस पड़ी है उससे आप अभी तक हम देख रहे हैं कि हाँ रिलीजियस टेंशंस बढ़ रही है और Religiosity पे इसका इम्पैक्ट रहता है, ठीक है। These are the people who are affected by the communal violence are the first to move towards religious fundamentalism, ठीक है ना। वर्ल्ड में अगर आप देखो, अगर यूरोप की हम बात करते हैं, ठीक है ना, तो यूरोप में वही एट्रोसिटीज हुई है, या जैसे एक अब इधर हम ज्यूज की बात कर रहे हैं, इसराइल की बात कर रहे हैं, तो एक होलोकास्ट, होलोकास्ट की हिस्ट्री है, ठीक है, तो एक Religiosity बढ़ रही है। यूरोप में आप देखो एक जेनोफोबिया हो रहा है, कहाँ चला जाता है इसका बेसिस, पीछे जाते हैं लोग, वो crusade, first crusade, second crusade, third crusade, किस बेसिस पे हुई थी क्रूसेड? धर्म, है ना, क्रिश्चियनिटी वर्सेस इस्लाम, ठीक है, लड़ाइयाँ हुई है, ठीक है, था बेसिस एक ट्रेड रूट वाला, बट एक धर्म का एक बेसिस तो था, ठीक है, तो वो मोबिलाइज हो रहा है। तो कहीं ना कहीं हिस्टोरिकल कॉन्टेक्स्ट है ना, रेडिकलिज्म की तरफ भी ले जाते हैं, Religiosity की तरफ भी ले जाते हैं। फिर अगर हम देखें कि ग्लोबली, है ना, ग्लोबली भी अगर आप देखोगे वर्ल्ड में राइट विंग पार्टीज, है ना, ये अलग हर मतलब बहुत सी कंट्रीज ऐसी है जहाँ पर मतलब एक राइट विंग का हम कहते हैं कि स्पेसिफिक Religion को, है ना, थोड़ा Religion का बेस उन पार्टीज में है, ठीक है। आप ग्लोबली इसको देख सकते हो, अगर आप एक वही ना कि अगर हम ग्लोबल पर्सपेक्टिव लाना चाह रहे हैं, है ना, कि एक राइट विंग पार्टीज है जो आपका, अ, अगर हम इस चीज को कहेंगे ना, these are coming in power, ठीक है, अलग अलग जगह पर ये जैसे इंडिया में आप देख लो, है ना, एक एग्जाम्पल की तरह कहते हैं कि अभी जो रूलिंग पार्टी है उसको कहते हैं कि एक Religion के लिए, है ना, कि थोड़ा सा टिल्टेड है, ठीक है। वैसे ही आप यूरोप में देख लो, है ना, लैटिन अमेरिका में देख लो, मिडिल ईस्ट में देख लो, मिडिल ईस्ट में कुछ मतलब वही है कि जैसे इस्लाम बेस्ड है, है ना। लैटिन अमेरिका, यूरोप में क्रिश्चियनिटी बेस्ड है, वहाँ पर अभी जैसे हम लैटिन अमेरिका की बात करें पेंटलिज्म बेस्ड, ठीक है ना। तो Religion is driving them. तो अगर हम समझने की कोशिश करें, देखो अगर बेसिस आप समझ रहे हो, ऐसे ना कि फिनोमिना जो Religiosity का बढ़ भी रहा है, इसमें हमें एक चीज समझनी पड़ेगी कि डाइवर्सिटी है ना, जैसे हम Religion की बात करते हैं, डाइवर्सिटी की बात करते हैं कि Rising Religiosity तो है, बट वही ना कि it should not move towards fundamentalism. अगर हम Religion की डाइवर्सिटी या डाइवर्सिटी जो Religion में है, ठीक है, ये एक देश को कल्चरली ज्यादा स्ट्रेंथन करती है, ठीक है ना, ये स्ट्रेंथनिंग करती है। अगर आप इस चीज को देखो, आप इंडिया को देख लो ना कि हमारे यहाँ पर क्या हो रहा है कि Culture हमारा रिच हुआ है हमारी डाइवर्सिटी ऑफ Religion की वजह से। और फिर हेल्प कैसे कर रहा है आ, ये जो डाइवर्सिटी इन Religion है, इंडिया की एक बहुत बड़ी सॉफ्ट पावर है। सार्क, सार्क नेशन है, सार्क कंट्रीज है, उनके साथ हम क्या कर रहे हैं, बुद्धिस्ट डिप्लोमेसी, ठीक है, सागर इनिशिएटिव है, क्या है, इंडिया की सॉफ्ट पावर एक बेसिस रख रही है, ठीक है। और कहीं ना कहीं जब हम बात करते हैं ना Religion की, इंडिया का जो कॉन्स्टिट्यूशन है क्या बात करता है, we as a nation are secular, ठीक है, इसमें फंडामेंटल राइट्स की बात हो रही है, there is right, आप अपना Religion को प्रैक्टिस कर सकते हो, ठीक है ना। कॉन्स्टिट्यूशन आपको फंडामेंटल राइट देता है कि आप पर्सनल Religion आपका एक पर्सनल इशू है, ठीक है ना। और क्या है, it should, अब जैसे वही है कि एक अंडरस्टैंडिंग जब हम बात करते हैं, गांधी जी की जब हम बात करते हैं तो गांधी जी क्या बात करते हैं Religion में, राम राज्य, ठीक है। तो राम राज्य का मतलब ये नहीं है कि राम भगवान का राज्य, राम राज्य से जब वो बात कर रहे होते हैं वो सेक्युलर गवर्नेंस की बात करते हैं, गुड गवर्नेंस, ठीक है। तो वो Religion विद Politics, जब गांधी जी का Religion एंड Politics है ये सिलेबस में, ठीक है, तो जब गांधी जी इसका इंक्लूजन कह रहे, गांधी जी ये नहीं कह रहे कि पॉलिटिसाइजेशन होनी चाहिए Religion की। गांधी जी क्या बात कर रहे हैं कि जो Religion, वो धर्म को कैसे देखते हैं, वैल्यूज, कि religion is not about following some ideology, religion is about values, ethics. उनके लिए धर्म एथिक्स है, वैल्यूज है, नॉन वायलेंस धर्म है, ट्रुथ धर्म है, अहिंसा धर्म, अहिंसा परमो धर्म, ठीक है ना। तो वो क्या बात हो रही है कि जो Religiosity है, अब हमको किस तरफ को जाना है, जैसे सेक्युलर इंडिया को देखो ना, हमारे यहाँ पर क्या है, जैसे कुछ जगह पर है वो गवर्नमेंट Religion को अलग रखती है, है ना, Politics से, और रादर वो है कि वो इन्वॉल्व ही नहीं होगी Religion में। इंडिया में क्या है, एक पॉजिटिव डिस्क्रिमिनेशन है कि आप हेल्प कर सकते हो, बट हेल्प करने का बेसिस क्या है। अब जैसे मान लो कुंभ हो रहा है तो ट्रेन नहीं चला देंगे, ठीक है, छठ पूजा हो रही है ट्रेन चला दो, है ना। कुंभ में गवर्नमेंट हेल्प करती है मैनेजमेंट में, क्यों? क्योंकि वो सिटीजन्स ऑफ इंडिया है और उस सिटीजन का फंडामेंटल राइट है। आपने अमरनाथ यात्रा करनी है, गवर्नमेंट फैसिलिटेट करेगी, बट उसके लिए वो क्या करती है, उसके लिए एक फीस चार्ज होती है। ट्रेन तो चलेगी पर उस ट्रेन में टिकट लगेगा, ठीक है। तो वही कि ये जो Rising Religiosity है इसको हमें इस तरीके से अंडरस्टैंड करना चाहिए ताकि हम फंडामेंटलिज्म की तरफ ना जाए, रादर हम किधर की तरफ जाए, एक पीस की तरफ, वसुधैव कुटुंबकम, जो हमारा दिस इज इंडियाज स्ट्रेंथ, जो हमारा ये है ना रिलीजियस फैब्रिक जो है हमारा diverse, this is the strength of India.